Welcome friends, welcome to new episode. अभी तक हमने प्रोजेक्टाइल मोशन को स्टडी किया जब हमारा पार्टिकल इस अर्थ के प्लेन यानी अर्थ सरफेस के रिस्पेक्ट में मोशन कर रहा था, ठीक है। हमारा मेन कंसिडर था कि अर्थ के सरफेस को रेफरेंस लेना, ठीक है। अब मान लो कुछ ऐसा क्राइटेरिया है कि ये एक, ये अर्थ सरफेस है, अर्थ का सरफेस है, और ये एक पहाड़ी है, एक हिल। ये हिल ऐसे चली गई है ऐसे ना, आगे भी ऐसे जाएगी और ये अर्थ चली जा रही है ऐसे। अर्थ का सरफेस है और इसे हिल है, और हिल पर ये कोई ऑब्जेक्ट है, ठीक है। हिल का, अर्थ का ये अर्थ सरफेस है और ये हिल गई है, हिल, ये पूरी हिल है। तो हिल जो है वो अर्थ से एंगल बना रही है, मान लो थीटा, ठीक है। तो एक तरह से कह सकते हैं कि ये जो हिल का जो सरफेस है, हिल का सरफेस है, ये अर्थ प्लेन, अर्थ का जो ओरिजिनल जो सरफेस है, प्लेन, प्लेन जो एरिया है, उससे ये इंक्लाइंड है, इसीलिए इसको बोलते हैं कि मोस, projectile motion on inclined plane. तो हम projectile motion on inclined plane, plane का स्टडी करेंगे यहाँ पे। और सबसे सिंपल एग्जांपल है कि मान लो कि वो पहाड़ी पर एक बंकर है, एनिमी यानी कि दुश्मन वहाँ पर है, लाइक, अ, समझ लो कारगिल वार वार चल रहा है, कारगिल वार, और वहाँ पे वो उसी के जैसा है, यहाँ पे बंकर है एनिमी का, यहाँ पे एनिमी है सब, और हम यहाँ से अपना CANON यानी बोफोर्स CANON जो है उससे हम उसको हिट करेंगे। तो हिट कैसे करेंगे, यहाँ पे CANON है, बॉटम पे हमने लगा रखी है ऐसे, और यहाँ से ऐसे बॉम्ब निकलेगा और जाकर इसको तोड़ देगा, इसको ब्लास्ट कर देगा, इस टाइप से समझो।
तो ऐसी प्रॉब्लम्स कैसे सॉल्व की जाती हैं INCLINED PLANE पर प्रोजेक्टाइल मोशन, वो हम यहाँ पे देखेंगे। तो मान लो कि ये जो BUNKER है ये आर डिस्टेंस पे है, ऐसे आर डिस्टेंस पर ये BUNKER है, और हमने जो इनिशियली जो गोला फेंका, बम भी कह सकते हो, ऐसे वो टेंजेंशियली डायरेक्शन में जाएगा ऐसे, और मान लो कि उसकी स्पीड u है। ज़्यादातर u constant होता है प्रोजेक्टाइल मोशन में, जब हम किसी वेपन का यूज करते हैं, ऐसा क्यों बताते हैं। ज़्यादातर u constant होता है और हम एंगल सेट करते हैं, ज़्यादातर हम एंगल सेट करते हैं। क्यों? क्योंकि जैसे ये मान लो बुलेट है, ऐसे तो बुलेट होती है ना कुछ, तो बुलेट में जो केमिकल अंदर भरा रहता है जो कि एनर्जी प्रोड्यूस करता है, केमिकल एनर्जी, जैसे कि बारूद, कारतूस के अंदर बारूद भरी रहती है ना, तो उससे मान लो कि कुछ जब वो हिट होगी, जब वो ब्लास्ट होगी, तो उससे केमिकल एनर्जी निकलेगी, और वो मान लो ई है, तो ई तो फिक्स रहेगी, जितना केमिकल उतनी एनर्जी, और ये एनर्जी बाद में बुलेट, इससे जो बुलेट जो निकलेगी, जो इसके आगे के हिस्से में होती है, जब ये बुलेट निकली आगे ऐसे, तो बुलेट का वेट या मास, सॉरी मास, मास मान लो एम है, तो यही जो केमिकल एनर्जी है वो उसकी काइनेटिक एनर्जी में बदल जाएगी। तो ये फिक्स हो गया, मास फिक्स हो गया, इसका मतलब है कि इनिशियल वेलोसिटी भी फिक्स रहेगी। यानी जैसे हम किसी गन से फायर करेंगे ना, तो ऐसा नहीं कि, अ, उस गन से हम दोबारा फायर करेंगे तो उसकी गन की स्पीड अलग होगी, ए, उसकी बुलेट की स्पीड अलग होगी। जितनी बार फायर करेंगे बुलेट की स्पीड लगभग सेम ही रहती है। तो इसीलिए यहाँ पर हम यू मान लेते हैं कि उसकी, अ, इनिशियल वेलोसिटी है, और ये जो बॉम्ब है, है ना, ये हमारी CANON से निकलता हुआ इसको हिट करेगा, ठीक है।
अब देखो बहुत ध्यान से देखना, मान लो कि जब वो उसका जो एंगल है, मतलब जिस डायरेक्शन में प-, वो हमने बॉम्ब को फायर किया है वो है अल्फा, यानी angle of projection, alpha, angle of projection जो है वो अल्फा है। हिल का एंगल अर्थ से थीटा है, इंक्लाइंड एंगल जो है वो थीटा है। हिल्स, हिल और हम वही एक CANON और एक BUNKER दोनों का एग्जाम्पल लेकर सॉल्व कर रहे हैं ताकि आपको INCLINED PLANE पर PROJECTILE MOTION अच्छे से समझ में आ जाए। तो hills angle with earth plane surface कितना दिया है, थीटा, हिल का एंगल थीटा है। और let's angle of projection, angle of जो प्रोजेक्शन जो लेंगे वो हिल की डायरेक्शन से लेंगे, हिल के सरफेस से। तो let's angle of projection of CANON कितनी है, अल्फा। ये एंगल हमें सेट करना, देखो इसको तो बदल नहीं सकते हैं थीटा, क्योंकि वो तो हिल का एंगल है, वो तो कांस्टेंट रहेगा। BUNKER का डिस्टेंस मान लो आर है, ठीक है। हम केवल ये एंगल पर थोड़ा ध्यान दे सकते हैं, एंगल ऑफ प्रोजेक्शन जो है वो अल्फा है। Initial velocity, initial velocity of projection वो हम मान लेते हैं यू, जो कि मतलब फिक्स होगी लगभग लगभग। अब हम आगे मोशन देखते हैं। तो ये जो यू है, यू यानी इनिशियल जो स्पीड है या जो वेलोसिटी है, इसका अर्थ के नहीं बल्कि ये जो हिल है, हिल की डायरेक्शन में जो कंपोनेंट होगा, यानी इस डायरेक्शन में हिल की, हिल के सरफेस के जो डायरेक्शन में जो कंपोनेंट होगा वो बॉम्ब को इस ओर मूव करने में मदद करेगा, यानी हिल की ओर। और ये जब प्रोजेक्शन जब हो रहा है ऐसे, जब ये बम जा रहा है तो हिल से इसकी जो कितनी हाइट तक जाएगा ये प्रोजेक्शन, वो हिल के परपेंडिकुलर जो डायरेक्शन होगी, यानी इस ओर, यू आई, वो डिसाइड करेगी। प्रोजेक्शन की जो हाइट होगी, ये जो हम फेंक रहे हैं जो बम, ये हिल से, हिल, हिल की डायरेक्शन ये है, हिल का सरफेस ये है, याद रखो हिल का सरफेस ये है, तो इसके परपेंडिकुलर जो हाइट जो कवर होगी वो इस बॉम्ब का जो ये कंपोनेंट होगा उसके परपेंडिकुलर वो डिसाइड करेगा, और हिल के अलोंग वो कितना बॉम्ब डिस्टेंस कवर करता है ये, ये डिसाइड करेगा उसका ये कंपोनेंट हिल के अलोंग। तो अगर एंगल ऑफ प्रोजेक्शन अल्फा है तो सिंपली मतलब you x जो होगा वो हिल के अलोंग जो होगा वो होगा you cos alpha, और हिल के जस्ट वर्टिकली डायरेक्शन में ये होगा आपका you sine alpha. अभी बीटा पिक्चर में, ए, अभी थीटा पिक्चर में नहीं आया है, थीटा का कुछ अलग यूज है, कैसे बताते हैं। जब अर्थ सरफेस ऐसा होता था और हम लोग बिल्कुल ऐसे प्रोजेक्शन करते थे बिल्कुल अर्थ प्लेन पे, तो जो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन होता था वो बिल्कुल परपेंडिकुलर नीचे की ओर काम करता था और इस ओर हमारा कोई एक्सेलरेशन नहीं होता था। यानी अभी आपने पहले इसके पढ़ा है ना, अर्थ सरफेस के अलोंग कोई एक्सेलरेशन नहीं होता था, वर्टिकली केवल ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन काम करता था जो कि नीचे की ओर करता था। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं होगा, क्या क्यों दिखाते हैं देखो, पूरे, पूरे प्रोजेक्शन मो-, प्रोजेक्टाइल मोशन में, पूरी प्रोजेक्टाइल मोशन में ग्रेविटेशनल जो एक्सेलरेशन होगा वो तो हमेशा नीचे की ओर ऐसे ही काम करेगा, अर्थ के बिल्कुल सेंटर की ओर। ये हमारा अर्थ का सरफेस है मेन, जो कि सेंटर की ओर डायरेक्शन तय करता है, और ये हमारी हिल की, हिल जो बनी है, हिल का जो सरफेस है वो बता रहा है ये। तो जो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन है वो हमेशा तो ऐसे ही होगा नीचे की ओर, ठीक है। तो क्या करते हैं कि जस्ट यहाँ पे इसको देखते हैं, बाकी सब मिटा देते हैं समझाने के लिए, बाकी वाले बना दिए थे हमने, अभी बाकी मिटा देते हैं। बस इसको देखो, ये, ये है आपका जी वेक्टर जो कि नीचे की तरह काम कर रहा है, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन बिल्कुल इधर। तो इसका जो हिल का, ये जो हिल सरफेस है ना, इसका परपेंडिकुलर डायरेक्शन ये और हिल के अलोंग डायरेक्शन ये, इन दोनों को जरा देखो।
ये हिल के, हिल सरफेस के अलॉन्ग है और ये हिल सरफेस के, ये हिल का सरफेस है, इसके परपेंडिकुलर है। तो अगर ये थीटा, अगर ये एंगल थीटा है तो ये 90 माइनस थीटा होगा। सिंस ये पूरा 90 है तो ये थीटा होगा, इतना वाला एंगल, इतना केवल ये इतना 90 माइनस थीटा होगा। अब ये है पूरा जी वेक्टर, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन का वेक्टर, जो कि ऐसे है। तो इस ओर उसका कंपोनेंट आ जाएगा जी कॉस थीटा इस ओर, और इस ओर उसका कंपोनेंट आ जाएगा जी साइन थीटा। हमने चूंकि ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन जो है वो एक वेक्टर क्वांटिटी है, acceleration is a vector quantity, तो इसकी वैल्यू डायरेक्शन पर डिपेंड होती है, इसकी वैल्यू डायरेक्शन पर डिपेंड होती है, इसको हम डायरेक्शनली डिसोसिएट्स कर सकते हैं। तो अगर ये ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन अर्थ के सरफेस मतलब सेंटर की ओर अगर जी है तो हिल के सरफेस की ओर जी साइन थीटा होगा, लेकिन इस डायरेक्शन में, और हिल के सरफेस के परपेंडिकुलर वो इस डायरेक्शन में होगा। तो देखो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन को हमने हिल सरफेस के अलोंग और हिल सरफेस के परपेंडिकुलर हमने तोड़ दिया, जी साइन थीटा और जी कॉस थीटा। ये अगर हिल होती है तो जी कॉस थीटा ऐसे काम करेगा और जी साइन थीटा ऐसे काम करेगा, इधर नहीं ऐसे काम करेगा। ठीक है, समझ में आया? तो अब हमको हिल से कोई मतलब नहीं रह गया, अब हम केवल हिल भूल जाएंगे और बस इतना ड्रॉ करेंगे, ऐसे ऐसे। ये हमारा बंकर था, बिल्कुल वैसे ही ये बंकर था। इनिशियल स्पीड ऐसे यू थी, ये इधर यू वाई था, इधर ये you x speed था उसी का। और जब हम ये मोशन हिल के अलोंग, हिल सरफेस के अलोंग देखेंगे तो इधर ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन काम करेगा जी साइन थीटा इस अलोंग, और जब परपेंडिकुलर डायरेक्शन में देखेंगे इस ओर तो इस डायरेक्शन में जो हिल के जो परपेंडिकुलर जो डायरेक्शन है हिल सरफेस के इस ओर, इस ओर काम करेगा जी कॉस थीटा इस डायरेक्शन हिल के परपेंडिकुलर।
बस हिल भूल गए, इतना अब हमारा रेस्ट पिक्चर तैयार हुआ। अब क्या करेंगे, अब इस ओर हम लेते हैं केवल आई कैप और इस ओर लेते हैं हम जे कैप डायरेक्शन। बिल्कुल पर मतलब वही है, जस्ट ये परपेंडिकुलर ही तो है, समझ में आया? बस ऐसे वो आई कैप डायरेक्शन हो गई और ये जे कैप डायरेक्शन हो गई, मतलब नया एक्स, न्यू एक्स एक्सिस और न्यू वाई एक्सिस। सॉल्यूशन के सॉल्व करने के लिए जस्ट इसको ऐसे लिख देते हैं, बस हो गया, हिल खत्म, नया पिक्चर ये जनरेट हो गया, नया पिक्चर ये जनरेट हो गया। मान लो ये BUNKER जो है ये हिल के हिल से आर डिस्टेंस पर था, वो हम ऑलरेडी एज्यूम कर चुके हैं। अब हमको ये निकालना है कि किस एंगल पर, यानी वही एंगल अल्फा फेंका जाए कि वो BUNKER को हिट कर दे। देखो हमने पूरे इस पिक्चर को इस पिक्चर में फाइनली सिंप्लीफाई कर दिया, बस यही करना होता है, कुछ चेंज नहीं हुआ। हिल के कारण ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन का पिक्चर थोड़ा डिफरेंट हो जाता है। पहले ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन ऐसे ही तो हमेशा होता है, अब हमने उसके दो कंपोनेंट कर दिए, एक कंपोनेंट हिल सरफेस के अलॉन्ग और एक कंपोनेंट हिल सरफेस के परपेंडिकुलर, बस हो गया आपका। तो अब हम क्या करेंगे, हम मान लेते हैं कि टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट, मतलब बम को यहाँ से CANON से निकल के BUNKER तक जाने में मान लो टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट कितना आपको मिला, टी। ये एज्यूम करते हैं, let assume, let's assume total time of flight is T. ये हम एज्यूम करते हैं, हमको टी एलिमिनेट करना पड़ेगा क्योंकि हमको टोटल टाइम नहीं पता है, वो निकाल लेंगे अगर हमको डाटा दिया हो, लेकिन अभी हम जस्ट आपको कॉन्सेप्ट बता रहे हैं कैसे सॉल्व किया जाता है प्रॉब्लम। तो पहले हम सॉल्व करेंगे प्रॉब्लम हिल सरफेस के अलोंग, अलोंग मोशन अलोंग कह सकते हो, मोशन अलोंग हिल्स surface, मतलब हिल सरफेस के अलॉन्ग हम मोशन देखेंगे। तो इनिशियल वेलोसिटी कितनी है, you x है, जो कि है आपका u cos alpha और डायरेक्शन आई, उधर हमने न्यू एक्सिस ले लिया है। अब एक्सेलरेशन उस डायरेक्शन में कितनी है, जी साइन थीटा। याद करो पहले जब प्लेन अर्थ सरफेस प्रोजेक्टाइल कराते थे तो वहां पर ए एक्स की वैल्यू हमेशा जीरो होती थी क्योंकि उधर कोई एक्सेलरेशन नहीं था। अभी हिल सरफेस के अलॉन्ग एक्सेलरेशन है आपका, और वो है जी, ये वाला हिल सरफेस के along acceleration g sine theta, g sine theta, लेकिन उसकी डायरेक्शन इधर है तो माइनस आई कैप। मान लो एक्स एक्सिस के अलॉन्ग डिस्प्लेसमेंट वो है आपका R final position R I minus ये जीरो आई, जीरो आई और कामा जीरो जे, ऐसे कर सकते हो। तो माइनस जीरो आई यानी कुल आर आई कह सकते हो सिंपली। ये आपका डिस्प्लेसमेंट हो गया और टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट आपने एज्यूम कर रखा है कैपिटल टी, तो फार्मूला लगा दो एस इक्वल टू वही हमारा फार्मूला क्या होता था, यही तो होता था। तो आप इसमें वैल्यू रखो, displacement R I cap equal to initial velocity, लेकिन आई डायरेक्शन में जो है you x यानी u cos alpha into I, total time आपने माना है टी प्लस हाफ एक्सेलरेशन यानी ए एक्स डायरेक्शन में वो है जी साइन थीटा। ये फार्मूला है केवल, ठीक है। यहाँ पर ए मतलब ए एक्स, क्योंकि हम हिल सरफेस के अलॉन्ग ले रहे हैं, तो g sine theta into minus I और ये टी टाइम की जगह पे टी स्क्वायर, ये कट, ये आ जाएगा R equal to u cos alpha capital T minus half g sine theta T square, equation number one. ऐसे हम मोशन अलोंग हिल सरफेस निकालेंगे, ठीक है। और फिर हम निकालेंगे motion along, motion perpendicular to hill surface.
अब हम हिल के परपेंडिकुलर मोशन देखेंगे, मतलब इस डायरेक्शन में हिल का सरफेस ऐसा था तो इस डायरेक्शन में देखेंगे, जिस ओर हमने नई वाई एक्सिस मानी है परपेंडिकुलर डायरेक्शन में। हिल सरफेस के अलॉन्ग हमने एक्स मान लिया है तो हिल सरफेस के परपेंडिकुलर में हमने वाई मान लिया है, यानी जे कैप। तो इनिशियल वेलोसिटी जो होगी वो यू वाई रहेगी, यानी u sine alpha i A J इस ओर। जो एक्सेलरेशन रहेगा वो रहेगा आपका जी कॉस थीटा, लेकिन जे उधर, तो ये जस्ट उसके अपोजिट में, यानी g cos theta into minus J cap. ये देखो जे का डायरेक्शन इधर, तो ये जस्ट उसके अपोजिट नीचे की ओर माइनस जे डायरेक्शन कह सकते हो। और टोटल टाइम तो आपका टी ही है, और डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट आपका जीरो, क्योंकि वो, वो इसी सरफेस से चला था, वो इसी सरफेस पे आ गया था, जीरो जे से चला। और अगर इस पॉइंट का आप कोऑर्डिनेट निकालें तो वो वही था, zero J R I comma zero J, उस ओर डिस्प्लेसमेंट हुआ ही नहीं, यहाँ से चला, यहाँ पे टोटल आके गिर गया, तो जीरो जे से वो जीरो जे पर ही रहा, यानी जो टोटल जो डिस्प्लेसमेंट हुआ वो हमारा हुआ जीरो जे ही, J minus zero J means only zero J. Final position minus initial position but in perpendicular direction, केवल परपेंडिकुलर डायरेक्शन को देख रहे हैं। तो नेट डिस्प्लेसमेंट इतना आया। अब आप रख दो फार्मूला यही वाला, तो डिस्प्लेसमेंट आपका आया zero J S U initial velocity in perpendicular यानी इन वाई डायरेक्शन, तो u sine alpha J cap, ठीक है, एस इक्वल टू you और टोटल टाइम टी हमने माना है पूरी फ्लाइट का, plus half acceleration Y direction में इतना g cos theta into minus J cap और इंटू टी स्क्वायर। तो ये आपका आ गया, तो ये जे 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 कैंसिल हो जाएगा, तो zero equal to u sine alpha into T minus half g cos theta into T square, यानी यहाँ से आ गया आपका एक टी और कैंसिल हो जाएगा, तो टोटल जो आपका टी आ गया, टी आ जाएगा आपका u sine alpha, u sine alpha upon g cos theta into two, बस।
ये आ गया आपका इक्वेशन नंबर टू। आपको इक्वेशन नंबर वन मिल गया, इक्वेशन नंबर टू मिल गया, तो आप टी एलिमिनेट कर सकते हो। यहाँ से ये टी की वैल्यू निकालो जो कि हमने एज्यूम किया था, let's assume किया था ना कि assume total time of flight is T, तो हमको टी एलिमिनेट करना है क्योंकि हमने उसको सिर्फ एज्यूम किया तो उसको ख़त्म करना है। इक्वेशन नंबर वन में रखो, यहाँ से टी उठा के इक्वेशन नंबर वन में रखो, तो R equal to U cos alpha और टी की जगह पे टू यू, टी की वैल्यू रख दो, sine alpha upon cos theta और minus half g sine theta और टी की जगह पर फिर तो टी स्क्वायर यानी two u sine alpha upon g cos theta और पूरे का होल स्क्वायर। हमको तो सिर्फ निकालना था क्या, अल्फा। आर हमको पता था कितनी दूरी पर वो बंकर है, इनिशियल स्पीड पता थी, हिल का एंगल पता है, जी पता है, सब पता ही है, बस हो गया अल्फा, आपका अल्फा निकल आया यहाँ से। इसमें केवल अननोन बचा, केवल अल्फा। तो हम वो एंगल निकाल सकते हैं जिस एंगल पर हमें फायर करना है। वो एंगल जिस पर हमको फायर करना है वो हमने निकाल लेंगे उससे, क्योंकि हमें बाकी सब चीज़ें पता ही है, केवल हमको अल्फा ही उसमें अननोन है, वो निकल आएगा। तो इस तरह से हम इंक्लाइन प्लेन पर, किसी इंक्लाइन प्लेन पर प्रोजेक्शन, ए, प्रोजेक्टाइल मोशन को स्टडी करते हैं। समझ में आ गया आपको? तो कैसे हमने यहाँ से बोफोर्स CANON लगाई, बोफोर्स तोप लगाई और वो बंकर को उड़ा दिया हिल पर। हमको करेक्ट एंगल पर उसको सेट करना होता है। हालाँकि ये बात अलग है कि अभी हम यहाँ पर ये मान रहे हैं कि कोई तूफान नहीं है वहाँ हिल पर, कोई हवा नहीं है, क्योंकि अगर हवा और तूफान होता तो अभी हमारा ये जो जी है ये जी ही ना रहता एक्सेलरेशन इस डायरेक्शन में। अगर हवा चल रही होती ऊपर की ओर तो ये, ये इधर था, हवा का एक्सेलरेशन इधर था, तो एक्सेलरेशन बदल जाता। अगर हवा ऐसे ऐसे चल रही होती तो वो बदल जाता, मतलब एक्सेलरेशन। तो अभी हम ये मान रहे हैं कि पूरा जो हमारा, अ, ये मोशन है प्रोजेक्टाइल मोशन, ये पूरी ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन के अंदर ही काम कर रही है। एयर का फ्रिक्शन कुछ नहीं है, एयर द्वारा प्रोड्यूस कोई एक्सेलरेशन नहीं है, समझे। ये सब हमने मानना छोड़ दिया है अभी एग्जाम्पल में, और जस्ट मानते हैं कि ओरिजिनल एंगल, वो ओरिजिनल जो मोशन है वो सिर्फ ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन के इफेक्ट में ही हो रही है, उसी के इन्फ्लुएंस में हो रही है। तो हम अपना एंगल ऑफ बम्बार्डिंग, वो फोर्स CANON से कितना एंगल सेट करके किसी BUNKER को उड़ा सकते हैं, आप ऐसे देख सकते हो। तो यहाँ से हम आपको मानते हैं कि आपको पूरी तरह से सारे कॉन्सेप्ट समझ में आ गए हैं प्रोजेक्टाइल मोशन के, या कह लीजिए कि मोशन इन ए प्लेन और मोशन इन टू डायमेंशन। ओके, अब हम नेक्स्ट शुरू करेंगे मोशन इन स्पेस, यानी थ्री डायमेंशन में। अब प्लेन में नहीं, स्पेस में। स्पेस में क्या होता है कि, कि उसमें थ्री एक्सिस होती हैं। जैसे ये जो रूम है, ये रूम एक स्पेस है, इसको थ्री एक्सिस से डिफाइन कर सकते हो, रूम की हाइट, रूम की लेंथ और रूम की विड्थ। तो इसी प्रकार स्पेस में एक्स, वाई और जेड तीनों एक्सिस का यूज किया जाता है। और जैसे हमारा, अ, पार्टिकल मूव कर रहा है स्पेस में, तो वहाँ पर थ्री डायमेंशनल मोशन मानते हैं। तो अब नेक्स्ट, अ, नेक्स्ट जो हमारा जो मतलब कॉन्सेप्ट चलेंगे, नेक्स्ट कॉन्सेप्ट चलेंगे, वो हमारे चलेंगे मोशन इन थ्री डायमेंशन। ओके, तो यहाँ से ये प्लेलिस्ट ख़त्म होती है। इसको अच्छे से आप समझ लीजिए और I think आपको बहुत अच्छे समझ में आ गया है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में।